पहाड़ों के बीच बसे एक छोटे से गांव में Maya नाम की एक युवा और जिज्ञासु लड़की पक्षियों के चहचहाने की आवाज सुनकर जाग जाती है। वह सूर्योदय की ओर देखती है और सुबह की किरणों की गर्माहट अपने चेहरे पर महसूस करती है। Maya के दादा, एक बूढ़े बुद्धिमान व्यक्ति, उसके उत्साह को देखते हैं और उसे जंगल में सैर के लिए ले जाते हैं। वह उसे नए अनुभवों को अपनाने और प्रकृति की सुंदरता से सीखने के मूल्य के बारे में बताता है। एक दिन Maya को जंगल में एक घायल पक्षी मिलता है। वह इसकी अथक देखभाल करती है, धैर्य और दृढ़ संकल्प के साथ इसे वापस स्वस्थ बनाती है। पक्षी को ठीक होते देखकर वह चुनौतियों का सामना करने पर भी कभी हार न मानने का महत्व सीखती है। जैसे जैसे Maya बड़ी होती जाती है, वह एक कलाकार बनने का सपना देखती है। हालांकि जब वह अपनी तुलना दूसरों से करती है तो संदेह घर कर जाता है। उसकी सबसे अच्छी दोस्त उसे खुद पर विश्वास करने और दिल से पेंटिंग करने के लिए प्रोत्साहित करती है। वर्षों बाद Maya की कला एक स्थानीय गैलरी में प्रदर्शित की गई है। शुरुआती घबराहट के बावजूद वह देखती है कि लोग उसके काम की प्रशंसा करते हैं। उसके दोस्त के शब्द उसके दिमाग में गूंजते हैं, उसे याद दिलाते हैं कि आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत से सफलता मिल सकती है। Maya को तब झटका लगता है जब उसकी कला को एक प्रतिष्ठित प्रदर्शनी के लिए नहीं चुना जाता है। निराश होकर वह नौकरी छोड़ने के बारे में सोचती है, लेकिन फिर उसे जंगल और पक्षियों के अपने अनुभव याद आते हैं। वह दृढ़ रहने का निर्णय लेती है। नए दृढ़ संकल्प के साथ Maya अपने कौशल को चित्रित और परिष्कृत करना जारी रखती है। वह एक वैश्विक कला प्रतियोगिता में भाग लेती है। नतीजों से एक रात पहले वह सितारों को देखती है और खुद को याद दिलाती है कि जैसे वे अंधेरे में चमकते हैं, वैसे ही वह भी कर सकती है। Maya प्रतियोगिता जीत गई। उनकी कला को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पहचान मिलती है। उनकी कहानी हर जगह के महत्वाकांक्षी कलाकारों के लिए प्रेरणा बन जाती है। वह आत्मखोज और लचीलेपन की अपनी यात्रा को साझा करते हुए दुनिया भर में यात्रा करती है। अपने गांव में वापस Maya बच्चों के लिए एक कला विद्यालय स्थापित करती है। वह उन्हें न केवल कला के बारे में सिखाती हैं, बल्कि खुद पर विश्वास करना और चुनौतियों को स्वीकार करना भी सिखाती हैं। बच्चों की हंसी और रचनात्मकता से वातावरण भर जाता है। अपने बुढ़ापे में Maya अपने जीवन पर विचार करती है। वह हर उस अनुभव के लिए आभारी है, चाहे वह अच्छा हो या बुरा, जिसने उसे उस व्यक्ति के रूप में आकार दिया जो वह बनी। संतुष्टि से भरे दिल के साथ वह गांव को देखती है, ये जानते हुए कि उसकी विरासत उन पीढ़ियों तक जारी रहेगी जिनसे वह प्रेरित हुई है। और इसलिए Maya की कहानी विश्वास, दृढ़ संकल्प और लचीलेपन की शक्ति के प्रमाण के रूप में खड़ी है।